हाँ तो uptet और सीटेट का क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं। छोटा छोटा क्वेश्चन है, जितना मैथ मैथ के जितने भी क्वेश्चन हैं वो शुरुआत से सॉल्व कर रहे हैं। इस वक्त हम 2018 के first paper solution uptet का हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना। तो सब क्वेश्चन क्या है, सबसे छोटी ऋणोत्तर अभाज्य पूर्णांक संख्या क्या है, यानी कह रहा है कि सबसे छोटी प्राइम नंबर क्या है, सबसे छोटी प्राइम नंबर क्या है। इसलिए हमने क्वेश्चन इसको लिखा नहीं, हम आपको बता दे रहे हैं। अगर कमेंट करके आप किसी को आता है तो बता दें, जल्दी कीजिए। सबसे छोटी ऋणोत्तर अभाज्य पूर्णांक संख्या, मतलब हिंदी, अगर हिंदी हिंदी क्षेत्र से हैं, हिंदी को समझना बड़ा मुश्किल होता है। सबसे छोटी ऋणोत्तर अभाज्य पूर्णांक संख्या, यानी कह रहा है कि सबसे छोटी अभाज्य, अभाज्य जिसे तोड़ा ना जा सके, जिसे कटा ना जा सके, जो खुद से कटे, ठीक है ना, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं प्राइम नंबर। क्या बोलते हैं? प्राइम नंबर। सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या है? तो आप सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या आपका दो है, ठीक है ना। सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या है? दो है, ये इसे कहते हैं प्राइम नंबर, ठीक है। हाँ, इवन नंबर क्या है? इवन नंबर भी दो होता है, तो यहाँ पे इवन नंबर नहीं पूछा है, सबसे कह रहा है कि सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या है ना, तो आप बता देंगे सबसे छोटा प्राइम नंबर दो है। uptet की तैयारी के लिए भैया आप हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा, ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, ठीक है भैया। हाँ, अगला क्वेश्चन आपका है, देखिए अगला क्वेश्चन बड़ा बढ़िया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहा है कि हाँ, तो क्वेश्चन पूछा, अगला क्वेश्चन उसमें पूछा कि सौ के समभाजकों की संख्या क्या होगी ना, यही पूछा, सौ के समभाजकों की संख्या क्या होगी। कह रहा है सौ के समभाजकों की संख्या क्या होगी, ठीक है ना। तो बताइए आप लोग सौ के समभाजकों की संख्या क्या होगी। सौ के समभाजक क्या हो सकते हैं? दो, उसके बाद चार, फिर दस, फिर बीस, फिर उसके बाद क्या पचास, फिर सौ। एक दो तीन चार पाँच छः। तो सौ के समभाजकों की कुल संख्या कितनी हो सकती है भैया? एक दो तीन चार पाँच छः। सौ के समभाजकों की कुल संख्या कितनी होती है? छः होगी, ठीक है। कितनी होगी? छः होगी। सौ के समभाजकों की कुल संख्या कितनी होगी? छः होगी। uptet वाले आ जाए भैया, ठीक है ना, फ्री में पढ़ाया जा रहा है uptet पे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आप देखिए भैया, अगला क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। सबसे उत्तर वो तो बता चुके हैं ना, अब हो गया अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, देखते रहिए, देखते रहिए। हाँ हाँ, तो अगला क्वेश्चन देखिए बहुत सिंपल है। देखिए क्या दिया है, कह रहा है कि यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे देख कर दे दिया है कि इसका मान बताइए, ये फिगर दिया है। आप uptet के 2018 में जाएंगे तो ये क्वेश्चन दिया हुआ, कह रहा है यहाँ पे 120 है तो इसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है ना। इसका बहुत बहुत सिंपल है, सिंपल सिंपल पूछा जाता है, ठीक है। तो आप पूछते हैं सिंपल सिंपल आता तो फिर निकाल कर नहीं पाते भाई। uptet निकाल लेते हैं, सुपर सेट निकालते हैं। uptet जिस दिन खत्म हो जाएगा उस दिन सुपर सेट पढ़ाना शुरू करेंगे, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे दिया है 120, आपको हम बता दें पहले जानकारी के लिए, बेसिक जान, जान, जानकारी ले लीजिए भैया। ये है ज्योमेट्री से, यानी ज्यामिति से, यानी जिसे कहते हैं ज्योमेट्री, ज्यामिति से। ज्यामिति में क्या बताया जाता है कि जो सीधा रेखा होती है ना, उसका कोण कितने को होता है, वो होता है एंगल होता है 180 यानी 180 होता है, ठीक है ना। यहाँ पे दिया है, कह रहा है 120 है, ये क्या दिया है 120, 120 ये दिया हुआ है, 120 है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है ना। पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या होगी, तो हम आपको बता दे रहे हैं 100, मान लीजिए इसकी वैल्यू हम मान लेते हैं यक्स, ठीक है। अभी यहाँ नीचे लिख दीजिए वन, सॉरी यहाँ पे नीचे लिख लीजिए 120 plus x equal to 180। आप पूछेंगे 180 कहाँ से आया? जो पढ़ रहे हैं, जो पढ़े हैं मान लीजिए उनके लिए ठीक है, जो आठ आंसर पढ़े हैं मान लीजिए वो uptet की परीक्षा देना चाहते हैं, उनके लिए थोड़ा टफ, थोड़ा सा टफ है, ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। आप देखिए जो इसे कहते हैं रिज कोड, कौन सा कोड कहते हैं? रिज कोड, या सिंपल यानी अगर सीधा ऐसा है, ठीक है ना, कोई रेखा अगर सीधे में है, ऐसे सीधे में है, ठीक है, कोई भी रेखा अगर सीधे में है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, 180 होती है। यहाँ पे दिया है 120, यहाँ पे कुछ नहीं, इसकी वैल्यू पूछा है, ठीक है ना, तो लिख लेंगे 120 प्लस यक्स बराबर 180 का है भैया, पूरे की वैल्यू 180 दिया है ना, तो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू मिला के कितनी होगी, उस पूरे वैल्यू यानी 120 plus x is equal to 180। क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू कितनी होती है, 180 होती है। कहने का मतलब हो गया x equal to 180, इसको वन, 120 इधर कर लेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, 120, ठीक है, यक्स बराबर 180 में से 120 घटा लेंगे, जीरो, आठ में दो गए छः, तो यक्स बराबर क्या हुआ भैया, 60। कितना हुआ, 60 हुआ। आप डायरेक्ट भी बता सकते थे, ठीक है, आप डायरेक्ट भी बता देंगे, कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप परीक्षा में बैठेंगे uptet की या सीटेट की, वहाँ पे टिक के लगाना पड़ता है। अगर आपको आ रहा है, जिसे मुझे नहीं मालूम, जिसे मुझे मुझको मालूम है, यहाँ पे यक्स है, इसकी वैल्यू क्या करना है, एक चार दिया रहेगा, ठीक है ना, चार दिया रहेगा, हमको टिक लगा देंगे भैया। हमको यहाँ पे दिया है 30 है कि 40 है कि 60 है, तो हम 60 वाले पे टिक लगा देंगे, कहाँ है डायरेक्ट लगा देंगे 120 और प्लस यक्स बराबर इतना, यानी 180 में से 20 घटा देंगे, 60 ही करेगा, का जरूरत है लगाने की, यहाँ पे हमने टिक लगा दिया, ठीक है। तो आपको सिखाने के लिए, समझाने के लिए आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। हमारे चैनल को subscribe कीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद भैया। देखिए तो रहिए भैया जल्दी से। हाँ तो अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है one plus one upon two plus eleventh one upon two one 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 upon two plus one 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 upon two के बराबर है, यानी चार ऑप्शन दिए, उसमें से एक ऑप्शन आपको क्या करना है, सही करना है ना। तो पहले सॉल्व करें भैया, पहले सॉल्व करें, ये भी उसका है यानी uptet का है सर, ठीक है ना। तो टू वन जा टू और टू वन एक थ्री, थ्री पॉइंट टू, ठीक है ना, थ्री अपॉइंट टू, ग्यारह दोनों बाईस, बाईस एक तेईस, तेईस बट्टे दो, ठीक है ना भैया। तो हो गया तेईस, फिर बाय प्लस, फिर उसके बाद क्या करेंगे, आया देखिए भैया दो एक का गुणा एक हम करेंगे, दो एक का नाम दो, दो एक तीन, तीन बटे दो, प्लस आएगा, प्लस लिखेंगे, दो का गुणा का नाम दो एक का नाम दो, दो एक का नाम दो, यानी ग्यारह दूना बाईस, बाईस एक तेईस, तेईस बट्टे दो, फिर दो का नाम दो, दो का नाम दो, दो का नाम दो, फिर दो सौ बाईस प्लस एक, दो सौ तेईस बट्टे दो, दो के नाम दो, दो के नाम दो, दो के नाम दो, दो के नाम दो, और एक जोड़ देंगे ना, दो सौ बाईस और एक तीन बट्टे दो, ठीक है ना भैया। अब उसके बाद क्या करेंगे, अब उसके बाद देखते रहिए, बहुत सिंपल है। उसके बाद कॉमन क्या मिलेगा, कॉमन आपको मिलेगा दो, हाँ फिर कॉमन क्या मिला है, कॉमन जो हर जगह है, यानी दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, यानी दो कॉमन ले लेंगे, ठीक है ना। तो आप ले लेंगे एक बटा दो कॉमन ले लेंगे भैया, एक बट्टे दो, तो बचेगा क्या, तीन प्लस तेईस प्लस ये, ठीक है ना। अब इनको सबको जोड़ लीजिए, ठीक। अब पूरा जोड़ लेंगे तो आपका कितना आएगा, आपका आएगा, आपका आ जाएगा भैया बहत्तर, तीन तेईस, दो सौ तेईस और दो सौ ये तेईस, ठीक है, यहाँ पे एक और हो जाएगा, इसको जोड़ देंगे इतना आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद इस जोड़ने के बाद फिर क्या करेंगे, फिर एक गुणा कर देंगे, क्योंकि हम आगे से लिख दे रहे हैं, एक गुणा कर देंगे और बट्टे में दो कर देंगे, दो से भाग दे देंगे ना, और जब भाग दे देंगे तब भैया जब भाग दो से भाग देंगे तो हो जाएगा बारह सौ छत्तीस, दो से भाग देंगे तो आएगा भैया बारह सौ छत्तीस। ये आपका सवाल सरल है, फिर देख लीजिए इसको क्या करेंगे, ये क्वेश्चन आपका है टू वन जा टू, टू एक three, three upon two plus twenty three upon two, ये क्वेश्चन हाँ सॉल्व कर लेंगे। इस सॉल्व करने के बाद टू टू हर जगह टू है तो टू कॉमन लेंगे, वन अपान टू कॉमन ले लेंगे, बचेगा क्या three twenty three two two three, फिर उसके बाद टू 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 थ्री, इस तीन पूरा एक दो तीन चार, इन चारों को जोड़ देंगे, जब जोड़ देंगे तो ये आएगा चौबीस सौ बहत्तर, चौबीस सौ बहत्तर चूँकि वन अपान टू है तो वन अपान टू एक गुणा कर देंगे, चौबीस सौ बहत्तर रहेगा ना भैया, और बटा दो चौबीस सौ बहत्तर में दो बटा भाग दे देंगे तो आएगा बारह सौ छत्तीस। ऑप्शन आपका डी सही है, चौबीस सौ बहत्तर ऑप्शन डी का ऑप्शन डी आपका सही है ना, हाँ ऑप्शन आपका डी सही है। तो भैया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा, ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद भैया, ठीक है। अब उसके बाद कल हम बताएंगे अगला क्वेश्चन, ठीक है। Okay, bye bye.
तो हेलो, तो आज हम पढ़ाने जा रहे हैं uptet और सीटेट का क्वेश्चन, ठीक है ना। क्वेश्चन में दिया है कि 40 आदमी 30 दिन में 200 केजी चावल खाते हैं, कितने दिनों में 30 आदमी 500 केजी चावल खाएंगे, ठीक है ना। तो uptet और सीटेट का क्वेश्चन है। तो आप शुरुआत से जितने ही क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें दिया गया है कि 40 आदमी, 40 आदमी यानी मैन, तो 40 आदमी 30 दिन में 200 केजी चावल खाते हैं और कितने दिनों में 30 आदमी 500 केजी चावल खाएंगे, ये आपका क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन आपका है। तो अब क्वेश्चन को हल करने के लिए हमने फार्मूला लिख दिया है, M one D one upon W one is equal to M two D two upon W two. तो एम वन क्या है, एम वन है मैन, मैन माने आदमी, ठीक है ना। एम, एम मतलब मैन और डी मतलब होता है डे, डे मतलब दिन, ठीक है ना। और डब्ल्यू एन होता है आपका वेट यानी केजी में, भार में, ठीक है ना। तो एम टू, तो इस पर सबका मान वैल्यू रखना है। तो अब हम देखते हैं, देखिए हम क्या क्या मान रखते हैं। तो अब ये सवाल दिया हुआ है कि 40 आदमी 30 दिन में 200 केजी चावल खाते हैं, 30 दिनों में, 30 दिनों में 30 आदमी 500 केजी चावल खाएंगे, तो कितने दिनों में, कितने दिनों में ना, दिन पूछ रहा है, तो यहाँ पे दिन नहीं मालूम कितने दिनों में, कितने दिनों में खाएंगे। देखिए भाई 40 आदमी यानी एम वन बराबर क्या हो गया 40, ठीक है, यानी 40 आदमी यानी मैन, ठीक है ना, 40 आदमी यानी मैन, एक, एक आदमी यानी मैन, पहला मैन जो है, पहला, पहला आदमी जो है एम वन बराबर 40 आदमी हो गया। फिर कह रहा है 30 दिनों में यानी डी वन यानी 30 दिन हो गया, 200 के जी यानी डब्लू वन यार बराबर का हो गया 200 के जी हो गया, ठीक है ना। चावल खाते हैं कितने दिनों, कितने दिनों में 30 आदमी, 30 आदमी यानी 30 आदमी आपका एम टू बराबर 30 आ गया। उसके बाद 500 के जी चावल खाएंगे यानी डब्लू टू बराबर 500 के जी हो गया। तो कितने आदमी यानी डब्लू, कितने, कितने दिनों में, तो पूछ क्या रहा है यहाँ पे क्वेश्चन में कितने दिनों में, यानी डी टू नहीं दिया है, ठीक है ना, डी टू नहीं दिया है भैया। तो डी टू ने जब नहीं दिया है तो आप इसी फार्मूले पर आप लगा लेंगे सवाल। यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो दिखाई देख लें कि कितना दिया हुआ है। आप इसको हम इधर कर रहे हैं थोड़ा सा, जिससे आपको बेहतर तरीके से दिखाई दे। अब देख लीजिए एम वन, एम वन की वैल्यू क्या है, 40 है, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई लगा देंगे 40। डी वन की वैल्यू क्या है, डी वन, डी वन देख रहे हैं, डी वन की वैल्यू है 30, 40 30 बट्टे उसके बाद डब्लू वन, डब्लू वन की वैल्यू क्या है यहाँ पे देखिए, डब्लू वन की वैल्यू क्या है दो सौ, दो सौ बराबर एम टू, एम टू की वैल्यू क्या है 30, तीस। उसके बाद डी टू, डी टू की वैल्यू नहीं मालूम है। फिर उसके बाद डब्लू टू, डब्लू टू की वैल्यू क्या है पाँच सौ, ठीक है ना। फिर अब इसे ये, ये जीरो से जीरो कैंसिल और ये जीरो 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 कैंसिल, ठीक है ना। उसके बाद लिख लेंगे चार तिहाई बारह बट्टे दो बराबर ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, मतलब थ्री डी टू बट्टे पचास। अब ये हो जाएगा तीन का गुणा दो में कर देंगे, तीन दूना छः डी टू बराबर, और उसके बाद बारह बारह शून्य शून्य बारह पंचे साठ छः सौ, तो उसके बाद डी टू बराबर छः सौ बट्टे छः, ठीक है ना। बारह पंचे बारह शून्य शून्य बारह पंचे साठ, डी टू बराबर छः सौ बट्टे छः। अब डी टू बराबर छः सौ बट्टे छः यानी छः सौ में छः का भाग देंगे, छः का नम छः छः से कैंसिल होगा जीरो, यहाँ पे हो जाएगा सौ हो जाएगा, तो डी टू बराबर हो जाएगा आपका सौ। डी टू बराबर क्या हो जाएगा आपका सौ। तो कितने दिनों में, सौ दिनों में, ठीक है ना। एक बार फिर से ध्यान से समझ लीजिए, एक बार देखिए चालीस आदमी यानी चालीस आदमी, ठीक है ना। तो यम को चालीस लिखेंगे, क्या लिखेंगे एक बार फिर से समझ लीजिएगा, इधर कुछ के दिखाई नहीं दे रहा है तो इधर लिख लीजिए नीचे से। तो यम वन, यम वन मतलब चालीस आदमी, ठीक है ना। यम मतलब होता है मैन, ठीक है, मैन, मैन, ठीक है, यानी आदमी हो गया, ठीक है। तीस दिन यानी डे, डी मतलब यम मतलब मैन, डी मतलब डे, डी मतलब डे, ठीक है ना। और डब्लू मतलब वेट, यानी यहाँ पे केजी वगैरह जो भी होगा, ग्राम वगैरह जो भी कुछ दिया रहेगा वो लगा देंगे, ठीक है। अब जो कुछ दिया है यहाँ पे लिख दीजिए, एम वन बराबर ये वो वो फला फला जो भी लिखा वो लिख लीजिए। अगर हम मान लीजिए एक बार फिर से लगा दे रहे हैं, यानी एम वन, एम वन की वैल्यू क्या है भैया चालीस है, तो आप चालीस लिख लीजिए, ठीक है ना। डी वन की वैल्यू क्या है, डी वन की वैल्यू तीस है, तो आप तीस लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर देख लीजिए, उसके बाद डब्लू वन क्या है, डब्लू वन क्या है आपका, डब्लू वन दो सौ, तो दो सौ लिख लीजिए, ठीक है, बराबर एम टू, एम टू की वैल्यू क्या है, एम टू की वैल्यू आपकी तीस है, ठीक है ना। एम टू, एम टू यहाँ पे देखिए तीस आदमी है ना, तीस, तीस आदमी एम टू है। फिर डी टू कितने दिनों में, दिन नहीं दिया है दूसरा वाले में, कितने दिनों में वह ज्ञात करना है तो लिख दीजिए, बीच में कुछ नहीं, गुणा लगाओ या ना लगाओ, ठीक है ना। फिर उसके बाद आप क्या कहेंगे डब्लू टू यानी कितने दिनों पाँच सौ के जी चावल खा जाएंगे, यानी यहाँ पे दिया है पाँच सौ के जी, यानी पाँच सौ डी डब्लू टू यहाँ पे पाँच सौ के जी लिख देंगे, यहाँ पे लिख देंगे पाँच सौ, ठीक है ना। कितना लिख देंगे पाँच सौ, ठीक है ना भैया, देख रहे हैं ना पाँच सौ।
हाँ तो पाँच सौ, यहाँ पे देख लीजिए चालीस था तो चालीस लिख दिए, गुड़े गुड़े तीस है तो तीस बट्टे बट्टे दो सौ, ठीक है ना, बराबर क्या? तीस डी टू बट्टे पाँच सौ, ठीक है ना, ये आपका है ना। तो फार्मूला याद कर लीजिए एकदम बेहतर तरीके से, जब आपको फार्मूला याद आ जाएगा तो सब क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है ना भैया। ये फार्मूला ऊपर वाला ये देख रहे हैं ना, ये वाला फार्मूला, ठीक है ना, तो ये वाला फार्मूला। अच्छा चलिए, तो फिर क्या हुआ भैया, चालीस है, ये देखिए ये ड-, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से कैंसिल हो गया, चार तिहाई बारह, बारह बट्टे क्या लिखेंगे भैया, बारह बट्टे दो बराबर, उसके बाद ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, यानी तीन थ्री, सॉरी यहाँ हम लिखेंगे थ्री डी टू बट्टे क्या पचास, आगे लिखेंगे जब गुणा कर देंगे तो बारह पंचे साठ यानी छः सौ और तीन दूना छः, छः डी टू छः, अगर आप यहाँ से देख लें तो छः डी टू बराबर बारह पंचे साठ, छः सौ, ठीक है ना, छः सौ, तो डी टू बराबर छः सौ बटे छः, डी टू बराबर कितना हो गया सौ, सौ ना, सौ क्या सौ दिन मिलेगा। तो आपका ये आंसर हो गया ना कि सौ दिन में ही खाएंगे। ये एक सवाल है कि चालीस आदमी तीस दिन में दो सौ के जी चावल खाते हैं, कितने दिनों में, कितने दिनों में पूछ रहा है, कितने दिन में यानी डे पूछ रहा है, कितने दिनों में तीस आदमी पाँच सौ के जी चावल खाएंगे। तो ये फार्मूला लगाएंगे M one D one upon W one equal to M two D two upon W two, ये फार्मूला लगा लेंगे, आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना, ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, देख लीजिए, ठीक है ना। हाँ तो आपका ये क्वेश्चन क्या होगा, सॉल्व हो जाएगा। तो कितने दिन में चावल खाएंगे, पूरा खा जाएंगे, यानी ती-, कितने दिनों में तीस आदमी पाँच सौ के जी चावल खा जाएंगे भैया, तो सौ दिन में, सौ दिन में चावल खा जाएंगे पूरा, ठीक है ना। हाँ तो भैया हमारे चैनल को subscribe कीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।